Dear students, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। मुझे उम्मीद है कि आप सभी अपने घरों के अंदर बिल्कुल महफूज होंगे। Now the schools are open for class 10th and 12th students and you need to be fully vaccinated और 50 परसेंट कैपेसिटी के साथ आप स्कूल आ सकते हो और फिज़िकल क्लासरूम में बैठ सकते हो और फिज़िकली आप फैसिलिटेट हो सकते हो। डियर स्टूडेंट्स, आपके एग्ज़ामिनेशंस भी आने वाले हैं। नवंबर में आपके इम्तहानात हो जाएंगे as per the board information, board की इंफॉर्मेशन के मुताबिक। So you have to prepare hard, आपको प्रिपेयर हार्ड करना है। Whatever you have learn through online mode और द कम्युनिटी क्लास, जो कुछ भी आपने कम्युनिटी क्लास के ज़रिए या ऑनलाइन मोड मोड के ज़रिए सीखा है, अब इसको प्रिपेयर करना है। And there is thirty percent concession और तीस परसेंट कंसेशन है और तीस परसेंट कंसेशन बड़ी कंसेशन होती है, तो you can do better, आप अच्छा कर सकते हो आने वाले एग्जामिनेशन में। And today we are discussing, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं how we handle a passage that is being asked, जो आस्क जो पूछी जाती है टेंथ क्लास के इंग्लिश में। एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं passage के और बहुत आसान क्वेश्चन होते हैं ये, और बहुत इसमें जो मार्क्स दो चार पाँच होते हैं passage के, ये बिल्कुल आसान होते हैं, तो ये पाँच मार्क्स आप आसानी से हासिल कर सकते हो। तो दो किस्म के passages पूछे जाते हैं, या तो सीन passage पूछी जाती है या तो अनसीन passage पूछी जाती है। और सीन passage जो आपने इंग्लिश में पढ़ी है, आप इंग्लिश टेक्स्ट बुक में आपने देखी है, पढ़ी है, और अनसीन passage वो passage जो आपने कभी नहीं देखी और कुछ भी पूछा जाता है, क्योंकि जो ये लैंग्वेज टेस्ट होता है तो कुछ भी पूछा जा सकता है। तो इस तरह ये passage वहाँ पे होती है। क्वेश्चन होता है read the following passage carefully and answer the question given at the end. आपको ये केयरफुली passage पढ़नी होती है और इसके बाद जो passage के नीचे जो क्वेश्चंस होते हैं वो आपको हल करने होते हैं, इनका आंसर देना होता है। तो आपको पहले क्या करना है, you have to first read the passage carefully. पहले आपको ध्यान से ये passage पढ़नी है और जितने भी इसमें डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं वो अंडरस्टैंड करने हैं और हर एक सेंटेंस का आपको माने निकालना है, इन्हें थॉरली आपको पढ़नी है, बिटवीन the lines आपको पढ़नी है। और इसके बाद जो इसके बाद जो क्वेश्चंस दिए होते हैं इनको आप अच्छी तरह कर सकते हो। लेकिन फर्स्ट कंडीशन इसके लिए क्या है, आपको ये passage पढ़नी होती है, यानी हर एक वर्ड आपको अंडरस्टैंड करना है, हर एक सेंटेंस आपको अंडरस्टैंड करना है और और सेंटेंस एक सेंटेंस किस टेंस में है वो भी आपको अंडरस्टैंड करना है। जैसे कभी पूछा जाता है The word satisfied in the passage is used as, the word beautiful in the passage is used as. तो आप वहाँ पे ये पढ़ सकते हो कि ब्यूटीफुल किस तरह इस्तेमाल हुआ है, सेटिस्फाइड किस तरह इस्तेमाल हुआ है, ये वर्ब इस्तेमाल हुआ है, एडजेक्टिव इस्तेमाल हुआ, तो you can do that, आप कर सकते हो। और आपको इसी टेंस में वापस जवाब देने होते हैं जिस टेंस में आपको सवाल पूछा जाता है। अगर आपको पास्ट में पूछा जाता है तो आपको पास्ट में देना होता है, अगर आपको प्रेजेंट में पूछा जाता है तो आपको प्रेजेंट में जवाब देना है। तो first of all you need to learn the passage, you need to read the passage between the lines. बिल्कुल ध्यान से आपको passage पढ़ना है और सेंटेंस जितने जो इसमें ग्रामेटिकल नेचर होता है वो अंडरस्टैंड करना होता है और डिफ़िकल्ट वर्ड्स जो होते हैं वो अंडरस्टैंड करने होते हैं। और फिर जो जो इसके नीचे जो सवालात होते हैं वो passage में आपको ढूंढने होते हैं। You can't add extra information, आप एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन नहीं दे सकते, यानी अपनी अपनी information, you can't put your own information there, you have to search the things from the passage. आपको passage में वो चीज़ें निकालनी। So you must keep in the mind that the questions that are asked, जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं within the passage, from the passage, you have to search these answers from the passage. आपको ये आंसर्स passage में सर्च करने हैं, लेकिन आप अपने खुद की इंफॉर्मेशन इसमें ऐड नहीं कर सकते हो। So you have to read the passage very carefully, thoroughly, between the lines. You have to understand every word, every sentence, its tense, so that you can easily answer the questions that are given at the end. So you have to keep in the mind that two types of passage are there, that are seen passages and unseen passages. Seen passages वो passage होते हैं जो आपने इंग्लिश टेक्स्ट में देखे हैं, पढ़े हैं, और अनसीन passage जो आपने नहीं देखे हैं, नहीं पढ़े हैं, तो कुछ भी पूछा जाएगा क्योंकि ये लैंग्वेज टेस्ट होता है। पहले मैंने आपको बताया कि ये इस तरह होता है कि read the passage carefully and answer the questions given at at the end. यानी केयरफुली आपको passage पढ़नी है, हर एक वर्ड अंडरस्टैंड करना है, सेंटेंस अंडरस्टैंड करना है, और जिस जो सेंटेंस जिस टेंस में दिया हुआ होता है वो टेंस भी अंडरस्टैंड करना होता है। और बाकी जो इसके बाद जो सवालात दिए हुए होते हैं वो सवालात आपको passage से निकालने हैं। अपनी खुद की इंफॉर्मेशन आप नहीं ऐड कर सकते हो क्योंकि वहाँ पे दिया होता है read the passage carefully and answer the questions that are given at the end and you have to search these answers from within the passage and you can all the questions that are being asked जो आस्क किए जाते हैं, जो पूछे जाते हैं इस passage के बाद और इनका आंसर passage में होता है। लिहाजा आप आराम से इस passage को पढ़िए, इसका हर एक सेंटेंस, हर एक वर्ड आप अंडरस्टैंड कीजिए। इसके बाद जो सवालात होते हैं, दिए हुए होते हैं, वो इस passage से निकालिए और passage से passage में ये होते हैं, जवाबात होते हैं। अपनी इंफॉर्मेशन आप खुद ऐड मत कीजिए और जिस टेंस में सवाल पूछा जाता है वो इसी टेंस में आपको वापस जवाब भी देने हैं। और जो ग्रामेटिक क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जैसे ना फलानी वर्ड किस तरह इस्तेमाल हुआ है, वर्ब कौन सा इस्तेमाल हुआ है, एडजेक्टिव कौन सा इस्तेमाल होता है, ये आपको सिर्फ passage में देखना है, क्योंकि आपको सेंटेंस देखने के बाद आपको पता चलता है कि कौन सा वर्ड किस तरह इस्तेमाल होता है। For example, I want a book, ये passage में दिया अगर होगा तो इस तरह ये नाउन है। Book a seat for me, ये वर्ब है, तो ये passage में अगर इस तरह दिया हुआ है तो आप इसको एज वर्ब वहाँ पे लिख सकते हो। So you have to carefully read the passage and or you need to understand all the sentences, all the words by which you can handle the passage very easily. और मुझे उम्मीद है कि आपके जहनों तक ये बात पहुँची होगी किस तरह आपको passage handle करने हैं। In case of any confusion, अगर कोई कन्फ्यूजन हो जाता है ये वीडियो देखने के बाद, you can call me, आप मुझे कॉल कर सकते हो। Thanks, be blessed.